Uttarakhand में बारिश मानो कहर बरपाने पर आमाद है। पहाड़ से लेकर मैदान तक भारी बारिश ने हाहाकार मचाया रखा है। पहाड़ जहां दरक कर नीचे आ रहे हैं तो सड़कें जगह-जगह बंद पड़ी हैं, जिससे कई गांवों का संपर्क अपने जिला मुख्यालयों से टूट चुका है। मैदानों में भी जल भराव लगातार लोगों की मुश्किलें बढ़ा रहा है। नदियां उफान पर बह रही हैं, जिससे घाटों के किनारे रहने वालों को भी खतरा बढ़ गया है। uttarakhand में इन दिनों बरसात के चलते कई जगह दुर्घटनाओं के मामले सामने आ रहे हैं। कुछ दिनों पहले ramnagar बरसाती नाले में वाहन के बहने से जहां नौ लोगों की मौत का मामला सामने आया था, वहीं एक बार फिर चंपावत जिले के टनकपुर की किरोड़ा बरसाती नाले में स्कूल बस बह गई। गनीमत यह रही उस वक्त बस में केवल चालक व हेल्पर ही मौजूद थे। स्कूल बस मंगलवार की सुबह टनकपुर पूर्णागिरी रोड में स्कूली बच्चों को लेने जा रहे थे, जिस दौरान बरसाती किरोड़ा नाले को पार करने के दौरान यह हादसा हो गया।
किरोड़ा नाले में आज सुबह एक स्कूल बस पानी के तेज बहाव में बहने की सूचना है, लेकिन सौभाग्य से उस बस में कोई स्कूल के बच्चे बैठे नहीं थे। उसमें केवल ड्राइवर और कंडक्टर थे। दोनों ही सुरक्षित बाहर निकाल लिए गए हैं और साथ में बस को भी बाहर निकाल लिया।
बरसाती नाले में बस के पलटने से बस में मौजूद चालक व हेल्पर बस का फ्रंट शीशा टूटने की वजह से जहां बाहर निकले, वहीं स्थानीय लोगों की मदद से उन्हें सुरक्षित बचा लिया गया। लेकिन बस में अगर स्कूली बच्चे होते तो बड़ा हादसा सामने आ सकता था। ऐसा ही एक और मामला आज nanital के ramnagar में भी देखने को मिला, जहां बरसाती नदी में एक और बस फंस गई। यात्रियों से भरी इस बस में से यात्रियों को बामुश्किल गांव वालों की मदद से उन्हें सुरक्षित बचा लिया गया। Bureau report, crime patrol.